Hello everyone, welcome to Mission for Perfect Study channel. मैं अंकित पांडे और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25, 26 और 27 अप्रैल 2020 के बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस की। तो आप इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखें ताकि जो भी यहाँ पर क्वेश्चंस कवर किए जाएं करंट अफेयर से संबंधित वो आपको बिल्कुल क्लियर हो सके। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी बेनिफिट मिल सके उनकी आगामी परीक्षाओं में। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Mission for Perfect Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें और घंटी का आइकन जरूर दबाएं ताकि जो भी वीडियो अपलोड की जाए उसकी नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस कवर किए जाएंगे उसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, जिसका कि लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, जहां से आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिलहाल आप वीडियो को पूरा देखें ताकि जो भी हम यहाँ पर क्वेश्चंस कवर करें और क्वेश्चन से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को यहाँ पर डिस्कस किया जाए वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो सकें। तो चलिए बात करते हैं 25, 26 और 27 अप्रैल 2020 के बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस की। यहाँ पर देखें जो प्रश्न है, अभी हाल ही में देश के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? विकल्प ए है केवी चौधरी, बी है संजय कोठारी, सी है प्रदीप कुमार और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए, केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है वो देश की भ्रष्टाचार रोधी एक प्रमुख संस्था है और केंद्रीय सतर्कता आयुक्त की जो नियुक्ति की जाती है वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। और केवी चौधरी जून 2019 में इनका कार्यकाल समाप्त हो चुका था और अभी तक इस पद पर कोई नहीं था। तो अब जो है नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में संजय कोठारी जो है शपथ ग्रहण इन्होंने किया है। तो विकल्प भी बिल्कुल सही होगा। अभी हाल ही में ई लर्निंग कंटेंट योगदान को आमंत्रित करने के लिए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री ने किस राष्ट्रीय कार्यक्रम का शुभारंभ किया? विकल्प देखें, ए है विद्यादान 2.0, बी है शिक्षादान 2.0, सी है ए और बी दोनों और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो विकल्प ए बिल्कुल सही है, विद्यादान 2.0, और इसे जो है दिशा प्लेटफॉर्म पर लॉन्च किया गया है। और मैं आपको बता दूं कि इसमें कोई भी योगदान दे सकता है, चाहे वो शिक्षाविद हों, विषय विशेषज्ञ हों, स्कूल या कॉलेज के टीचर हों, यहाँ तक कि गैर सरकारी संगठन या कोई भी व्यक्ति इसमें योगदान कर सकता है। और जो भी सामग्री योगदान की जाएगी ई लर्निंग कंटेंट, उसको जो है दिशा ई लर्निंग सामग्री में शामिल किया जाएगा। और जो हमारे केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक है, उन्होंने कहा कि देश भर के इससे जो है देश भर के लाखों बच्चों को कहीं भी कभी भी सीखने में मदद मिलेगा दिशा प्लेटफॉर्म पर जो है उपलब्ध सामग्री का उपयोग करके। ठीक है, तो विकल्प ए बिल्कुल सही होगा, विद्यादान 2.0।
अभी हाल ही में किस देश के की सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक ऐतिहासिक फैसले में कोड़े मारने की सजा को खत्म करने का आदेश दिया है? विकल्प ए है संयुक्त अरब अमीरात, बी है सऊदी अरब, सी है मलेशिया और डी है कतर। तो इसका जो सही आंसर है वो है विकल्प बी, सऊदी अरब, ठीक है। और सऊदी अरब की जो राजधानी है वो है रियाद। अभी हाल ही में किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी ने कोविड नाइन्टीन की सबसे सस्ती किट टेस्ट, जो टेस्टिंग किट है, तैयार की है? सबसे सस्ती टेस्टिंग किट। यहाँ विकल्प है आईआईटी दिल्ली ने, बी है आईआईटी कानपुर ने, सी है आईआईटी मुंबई ने और डी है आईआईटी हैदराबाद ने। तो सबसे सस्ती किट जो तैयार की है वो की है विकल्प ए आईआईटी दिल्ली ने, और जो इसकी कीमत है वो लगभग साढ़े सात सौ से लेकर आठ सौ रुपये है। तो विकल्प ए बिल्कुल सही होगा, आईआईटी दिल्ली ने। प्रत्येक वर्ष विश्व मलेरिया दिवस किस दिन मनाया जाता है? विकल्प ए है 24 अप्रैल को, बी है 25 अप्रैल को, सी है 26 अप्रैल को और डी है 27 अप्रैल को। तो इसका जो सही आंसर है वो विकल्प बी बिल्कुल सही है, 25 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष जो है विश्व मलेरिया दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर वर्ष विश्व बौद्धिक संपदा दिवस किस दिन मनाया जाता है? विकल्प ए है 23 अप्रैल को, बी है 25 अप्रैल को, सी है 26 अप्रैल को और डी है 27 अप्रैल को। तो मैं आपको बता दूँ कि प्रत्येक वर्ष जो विश्व बौद्धिक संपदा दिवस यानी वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे मनाया जाता है वो मनाया जाता है 26 अप्रैल को। विकल्प सी बिल्कुल सही है और इसका जो उद्देश्य है वो ये है कि जो पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क तथा डिज़ाइन है उनके महत्व के बारे में जागरूकता फैलाई जाए, ठीक है। और ये सभी चीज़ें क्या है, बौद्धिक संपदा हैं, ठीक है। तो विकल्प सी बिल्कुल सही होगा 26 अप्रैल को। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये कई बार क्वेश्चंस पूछा गया है तो आपको ध्यान रखना है। विकल्प ए है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ, बी है विश्व बैंक, सी है एशियाई विकास बैंक एडीबी द्वारा और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जो जारी करता है वो करता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है वॉशिंगटन डीसी में। इसके अलावा विश्व बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो भी वॉशिंगटन डीसी में है, जो कि अमेरिका की यूएसए की कैपिटल है, राजधानी है। और एशियाई विकास बैंक इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मनीला, फिलीपींस में, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर देखिए जो प्रश्न है, अभी हाल ही में किस यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित किए गए पहले कोविड 19 टीके को ब्रिटेन की एक सूक्ष्म जीव विज्ञानी या, यानी माइक्रोबायोलॉजिस्ट को लगाया गया? ठीक है, विकल्प देखें, ए है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, बी है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, सी है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है विकल्प सी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। ये कहाँ पर है? ब्रिटेन में। और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी या विश्वविद्यालय कहाँ है? ये भी जो है ब्रिटेन में है। और हार्वर्ड जो यूनिवर्सिटी है वो आपका अमेरिका में है। तो ये भी कई बार पूछा जाता है कि ये यूनिवर्सिटी कहाँ पर है, तो आपको ध्यान रखना है। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इसका सही आंसर होगा विकल्प सी। अभी हाल ही में किस म्यूचुअल फंड कंपनी ने अपनी छह ऋण योजनाएँ बंद करने का फैसला किया है? विकल्प ए है टाटा, बी है फ्रैंकलिन टेम्पल्टन, सी है रिलायंस और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो विकल्प बी बिल्कुल सही है, फ्रैंकलिन टेम्पल्टन। और ये यूएसए की कंपनी है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है सैन मैटियो, जो कि कैलिफोर्निया में है। ठीक है, तो फ्रैंकलिन टेम्पल्टन इसका सही आंसर होगा, विकल्प बी। अभी हाल ही में किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी के छात्रों ने कम लागत वाले मैकेनिकल वेंटिलेटर रूहदार, ठीक है, रूहदार का विकास किया है? विकल्प ए है आईआईटी बॉम्बे ने, बी है आईआईटी दिल्ली ने, सी है आईआईटी हैदराबाद ने और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये जो वेंटिलेटर है रूहदार, इसका जो विकास किया है वो किया है आईआईटी के, आईआईटी बॉम्बे के छात्रों ने और इसकी जो लागत आई है वो लगभग आपका दस हज़ार रुपये है। तो विकल्प जो ए है बिल्कुल सही होगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे 25, 26 और 27 अप्रैल 2020 के बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी प्रकार के हम क्वेश्चंस कवर करते हैं। देखिए बहुत ज़्यादा हम क्वेश्चन नहीं लेते जो कि इंपॉर्टेंट नहीं हो, हम यहाँ पर वही क्वेश्चन लेते हैं जिनकी संभावना है आपके परीक्षाओं में पूछे जाने की। ठीक है, तो यहाँ पर चाहे हम तीन-तीन दिनों के क्वेश्चन ले रहे हैं और वो सभी क्वेश्चन हम ले रहे हैं जो कि बहुत ही संभावित क्वेश्चन है। ठीक है, हम बहुत ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर नहीं लेंगे कि आपको एक बर्डन पड़ जाए। यहाँ पर हम वही क्वेश्चन उठाएँगे जो कि जिनके की आने की संभावना आपके एग्जाम में है। ठीक है, तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले तीन दिनों के बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you, have a great day.